Hello friends, I am Rahul and welcome back to ECLE Learning Institute. तो स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में और आज हम पढ़ेंगे बायोनोमिनल वर्ड्स। बायोनोमिनल वर्ड्स क्या कहलाता है? इसका मतलब ये होता है कि कुछ अलग प्रकार के जो वर्ड्स रहते हैं दो डिफरेंट टाइप के, उनमें हम कुछ कंजंक्शन ऐड करके उसका मतलब उसका चेंज कर देते हैं। अगर हम एक एक मतलब की बात करें, जैसे सिंपल लेते हैं गिव और टेक, तो लेना और देना होता है, लेना देना। लेकिन अगर हम इसमें कंजंक्शन एंड और और अदर जो टर्म्स अगर हम यूज़ करें तो इसका मतलब है पूरा चेंज हो जाता है, पूरा मीनिंग चेंज होता है इसका। जैसे कि इसका हिंदी मतलब हो गया लगभग, तो ये बायोनोमिनल कहलाते हैं, बायोनोमिनल वर्ड कहलाते हैं। तो आज की वीडियो इसी पर बेस है। तो कुछ हमारे सामने छः सात ये बायोनोमिनल वर्ड्स है और हम इसके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। साथ ही साथ इससे रिलेटेड कुछ हम सेंटेंस भी बनाएंगे ओरली, और आप भी प्रयास करना सेंटेंस बनाने का ताकि आप इस आपकी प्रैक्टिस में आ सके। एज वेल एज आप इस सेंटेंस को आप अपने कमेंट बॉक्स में भी आप आसानी से बना सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज की क्लास को। तो देखते हैं first bit and pieces. Bit and pieces, bit and pieces का मतलब क्या होता है? इसका हिंदी मतलब होता है छोटी छोटी चीज़ें। बिट एंड पीसेस, छोटी छोटी चीज़ें। तो अगर हम सेंटेंस के तौर पर बनाना चाहें तो हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि there are bit and pieces important in marriage. तो शादी में छोटी छोटी चीज़ें क्या रहती है, महत्वपूर्ण रहती है, इंपॉर्टेंट रहती है। इसका हिंदी मतलब ये रहा। तो इस प्रकार से आप सेंटेंस में इनका यूज़ कर सकते हैं, या फिर इससे रिलेटेड आपको सेंटेंस मिले तो आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन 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 सबसे बड़ी बात ये है कि इन इनका यूज़ करने के लिए आप अगर एक एक फॉर्मल सेंटेंस, एक सेंटेंस रहेगा और आप सोचो हम इसको पहचान पाए तो ये इसका मतलब अर्थ नहीं निकलेगा। यदि आपकी आगे या पीछे इससे रिलेटेड जो सेंटेंसेस रहेंगे तब आप इनको अर्थ और अच्छे से आप निकाल सकते हैं। आपकी स्पीकिंग में कोई स्टोरी के तौर पर कोई आप बता रहे हैं तो आप इनको अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इन सेकंड का है by and large. By and large, तो इसके क्या होता है, इसके तीन मीनिंग्स है, अधिकतर, आमतौर पर या फिर अनोखा। क्या है? अधिकतर, आमतौर पर या फिर अनोखा। तो हम बोल सकते हैं, सिंपल है, क्या बोल सकते हैं कि it is by and large your thesis. आपकी थीसिस क्या है, अनोखी है। क्या है, अनोखी है। तो यूज़ कर कर सकते हैं सेंटेंस में, इजी बिल्कुल हम कर सकते हैं। ऐसी नेक्स्ट देखो, थर्ड क्या है, गिव और टेक। गिव और टेक, ओके, लेना देना नहीं होगा, इसका मतलब होगा लगभग, अप्रॉक्सीमेटली, गिव और टेक। तो हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं कि this road approximately हम यूज़ ना कर क्या बोल सकते हैं, this road give and take six feet बोल सकते हैं आसानी के साथ में। और भी आप आप सेंटेंस का यूज़ कर सकते हैं, आगे पीछे हम फॉर्मल बता रहा हूँ, हो सकता है मेरे सेंटेंस बनाने में कुछ आपको समझ में ना आया, मिस्टेक्स भी आपको लग सकते हैं, लेकिन आप इस प्रकार के आगे और पीछे सेंटेंस में ऐड करके आप इनको आसानी से बना सकते हो स्टोरी के तौर पर या आप कहीं पढ़ रहे हैं। ऐसे नेक्स्ट क्या है, Hustle and bustle, hustle and bustle, ठीक है, हसल एंड बसल, तो इसका मतलब क्या होता है, बहुत शोर में काम होना। क्या है, बहुत शोर में काम होना, हैसल एंड बसल। तो ध्यान रखना ये हमारा टी साइलेंट है, ठीक है, क्या है ये, टी साइलेंट है <coughs> तो इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं होगा, ठीक है। तो हैसल एंड बेसल, बहुत शोर में काम होना, कोई काम होता है बहुत शोर में होता है तो उसे हम हैसल एंड बेसल बोल सकते हैं, ठीक है। तो बोल सकते हैं एक जनरल तौर में कि I, I had gone the village due to hustle and bustle, तो बहुत बहुत काम, शोर काम होने के कारण मैं अपने गांव गया था, आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ऐसी क्या है, ब्रेड एंड बटर। क्या है, bread and butter. Bread and butter आपने सुना होगा, इसका मतलब होता है आजीविका या फिर रोजी रोटी। क्या बोलते हैं, आजीविका एंड रोजी रोटी। I hope आप इसको सुना भी होगा, ऐसा थोड़ी सी फेमस भी है। ब्रेड एंड बटर मतलब रोजी रोटी, आजीविका के तौर पर हम बोल सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं आसानी के साथ में। तो doing hard work labour, it is bread and butter. क्या है ये, ब्रेड एंड बटर है। ऐसे नेक्स्ट हम यूज़ कर सकते हैं क्या, on and off. On and off, ये भी मैंने पढ़ाई है, शॉर्ट्स में अगर जाओगे तो मैंने इसको बताया, अगर मेरी शॉर्ट्स वीडियो चेक करना चाहते हो ईच शैली की, तो उसमें बताया ऑन एंड ऑफ का मतलब। इसका मतलब होता है कभी कभी या फिर <coughs> रुक रुक कर, ठीक है। तो बोलता हूँ कि मैं कभी कभी वीडियो बनाता हूँ, ठीक है, तो I make video on and off, I make video on off, ठीक है। तो यहाँ पर रुक रुक कर भी हम बोल सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं आसानी के साथ में। ऐसी नेक्स्ट क्या है, फेयर एंड स्क्वायर। क्या है, फेयर एंड स्क्वायर मतलब होता है ईमानदार, आड़ा टेढ़ा नहीं होगा, इसका मतलब क्या होगा, ईमानदार, ऑनेस्ट पर्सन, ठीक है। तो इसका मतलब होता है ईमानदार, फेयर एंड स्क्वायर, ठीक है। तो बोल सकते हैं कि people should be fair and square for election. Election के लिए लोगों को फेयर एंड स्क्वायर होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए। आप बोल सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं आसानी के साथ में। आप सेंटेंस में इसको जरूर, सेंटेंस में आपको इसको जरूर यूज़ करना है ताकि आपको बनाने में थोड़ी आसानी रहे और मज़ा आए, इसकी हैबिट्स भी बनाने की पड़ जाएगी। नेक्स्ट क्या है, live and learn. Live and learn मतलब कुछ नया सीखना। क्या, कुछ नया सीखना। जब हम कुछ नया सीखना चाहते हैं तो बोल सकते हैं लिव एंड लर्न। तो बोल सकते हैं I want to live and learn, मैं कुछ नया सीखना चाहता हूँ। I want to explore, live and learn. We can use these sentences very easily. So this was the sentences, yeah, we can say that binomial words related, so that I hope you could understand properly. तो आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे। तो आप इसको रिपीट करना चाहते तो रिपीट कर सकते हैं। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे ही तो कृपया वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला बटन आप अवश्य दबाएं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके।